हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी को अपने YouTube channel BC centre में। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि report lekhan kya hai और iski visheshtaon का उल्लेख करें। ठीक है, report lekhan kya hai और इसकी विशेषता। आप तो फिर क्वेश्चन दे सकता है दोस्तों, प्रतिवेदन लेखन क्या है और इसकी विशेषताओं का उल्लेख करें। report lekhan और प्रतिवेदन लेखन दोनों एक ही होता है। ठीक है, एक और क्वेश्चन आप सभी को पढ़ना है, प्रतिवेदन लेखन क्या है, इसके प्रकार, ठीक है, महत्व, तो वो एक अलग वीडियो में हम लोग देखेंगे। इसमें बताना विशेषता, ठीक है, तो चाहे report lekhan आ जाए या तो फिर आपका प्रतिवेदन लेखन आ जाए, और इसकी विशेषता अगर बोलेगा तो आपको विशेषता लिखना है। ठीक है, जैसा क्वेश्चन बोलेगा वैसा ही आंसर देना है, अटपटांग आंसर नहीं देना है, इससे आपको मार्क्स अच्छा नहीं मिलेंगे। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले समझते हैं कि report lekhan kya hai। तो देखिए यहाँ पे report lekhan मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। मान लो कि कहीं पे कोई घटना हुआ, कोई एक्सीडेंट हुआ और उस समय आप शामिल थे, आ तो फिर अगल बगल में थे, और आप क्या कर रहे हैं, वहाँ का विवरण लिख रहे हैं कि पहले इधर से गाड़ी आया, इसकी गलती था, फिर टक्कर हो गया, फिर इतने आदमी घायल हो गए हैं, इतने आदमी एक्सीडेंट के कारण मर गए हैं। तो ये जो आप विवरण तैयार कर रहे हैं ना, इसी को बोलते हैं रिपोर्ट। रिपोर्ट तैयार करना। बस शर्तें ये है कि उस रिपोर्ट में गलत चीज़ें नहीं डालना है कि अगर सात आदमी घायल हुए हैं तो आप पचास आदमी घायल के बारे में बोल दिए, पहली बात। और दूसरी बात, रिपोर्ट तैयार करते समय या तो आप खुद आंखों से देखे हुए होना चाहिए या तो फिर आप किसी और से विवरण ले सकते हैं, लेकिन बिल्कुल विवरण सही और सटीकता ही होना चाहिए। इसी को बोलते हैं रिपोर्ट। कोई भी चीज़ों को देख करके क्या कर लेना, उसकी रिपोर्ट लिखना। आ तो फिर आप क्या किए, कोई भी स्कूल या कोई कंपनी है वहाँ पे गए और वहाँ का रिपोर्ट तैयार किए पूरा कि एक साल में ये कंपनी कितना आगे बढ़ी, कितना प्रोडक्ट सेल की, कितना इनकम हुआ इसका, तो वो भी आप एक कंपनी का रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं। तो आखिर कंपनी के पास जाएंगे, उससे समझेंगे, वो सही सही डाटा देंगे कि हाँ इतना सेल हुआ, वही चीज़ आप लिखेंगे। ऐसा तो नहीं कि आप अपने आपके मन में खुद से पहले से आप जानते हैं कि इतना सेल हुआ होगा, आखिर जाएंगे लोगों से पूछेंगे तभी तो आपको सटीक जानकारी मिलेगा ना। तो इसी को हम लोग बोलते हैं रिपोर्ट। तो सबसे पहले report lekhan ka Arth क्या है, ठीक है, तो रिपोर्ट शब्द का हिंदी रूप ही प्रतिवेदन होता है, इसलिए हम आपको बोल रहे हैं कि रिपोर्ट दे दे या प्रतिवेदन दे दे, बात सेम पड़ता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि किसी भी कार्य का कोई भी घटना, कोई भी योजना, कोई भी तथ्य आदि के संबंध में छानबीन या पूछताछ आदि करने के उपरांत तैयार किया हुआ विवरण प्रतिवेदन कहलाता है। हम आपको बोले थे कोई भी क्या हो सकता है कार्य, कोई भी काम हो सकता है, ठीक है, कोई भी काम, कोई भी घटना, कोई भी योजना हो सकता है, कोई भी तथ्य हो सकता है। ये संबंध, ये सब चीज़ों से संबंधित आप खुद से छानबीन कीजिए या तो किसी से क्या कर लीजिए, पूछताछ कर लीजिए, और पूछताछ करने के उपरांत जो तैयार होता है ना विवरण, उसी को हम लोग प्रतिवेदन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट। अगर सिंपल और सरल शब्दों में कहा जाए तो सरल शब्दों में किसी भी विशेष घटना, कार्य, योजना या किसी भी विषय के प्रमुख कार्यों के क्रम वच और संक्षिप्त विवरण को प्रतिवेदन रिपोर्ट कहते हैं। ठीक है, प्रतिवेदन रिपोर्ट कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या बताया गया वो देखिए, बताइए कि कोई भी घटना हो सकता है, कोई भी काम हो सकता है, कोई भी योजना हो सकता है, तो कोई और भी विषय हो सकता है। वो सभी विषयों को क्रमबद्ध तरीका से और संक्षिप्त, क्रमबद्ध मतलब सीरियल बाय, ये नहीं कि अटपटांग जहाँ तहाँ से लिख दे रहे हैं, ठीक है। क्रमबद्ध मतलब होता है सीरियल बाय, और संक्षिप्त मतलब जितना से जितना हो सकता है छोटा लिखें, क्योंकि एक बच्चा भी लिखते जाएगा लिखते जाएगा, लेकिन नहीं, इसमें दो चीज़ें ध्यान रखनी है, क्रमबद्ध होना चाहिए और एक संक्षिप्त होना चाहिए, ठीक है। तो किसी भी घटना को क्रमबद्ध और एक संक्षिप्त विवरण तैयार करना वही हमारा क्या कहलाता है, प्रतिवेदन कहलाता है, ठीक है। इसका एक पॉइंट्स देखते हैं, भूत या वर्तमान यानी कि पहले के समय में या तो फिर वर्तमान यानी अभी के समय में कि विशेष घटना, कार्य योजना, समारोह आदि का संक्षिप्त क्रमबद्ध विवरण प्रतिवेदन है। मतलब यहाँ पे एक और इसका डेफिनेशन आप लोग देख सकते हैं कि जो भी कुछ पहले बीत गया या तो जो अभी वर्तमान के समय में कुछ चल रहा है उससे संबंधित कोई भी घटना, कोई भी कार्य योजना या तो कोई अगर समारोह हो रहा है, ठीक है, कोई भी समारोह हो रहा है, तो ये सब चीज़ों को संक्षिप्त यानी छोटा करके लिखना और क्रमबद्ध लिखना ही प्रतिवेदन कहलाता है, जो कि यहाँ भी हम लोग देखें क्रमबद्ध और संक्षिप्त, तो बात सेम वही पड़ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है कि वास्तव में रिपोर्ट एक प्रकार के लिखित विवेचना है। रिपोर्ट क्या होता है, लिखा जाता है, ठीक है। इसका एक परिभाषा देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, कोई भी क्वेश्चन हो, अगर आप परिभाषा लिख देते हैं ना तो वहाँ से आपका मार्क्स बढ़ने की संभावना बढ़ जाता है, और एग्जामिनर भी सोचता है कि अगर ये परिभाषा लिख रहा है तो आपको मार्क्स अच्छे मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि परिभाषा लिखना कोई आसान नहीं है, ठीक है, कि बिना कोई पढ़े हुए जाएगा और परिभाषा लिख देगा। तो अगर आप परिभाषा नहीं भी जानते और कुछ ऐसे अंडरलाइन कर दिया ना परिभाषा, और यहाँ कोई विद्वान के अनुसार से यहाँ पे लिखे ना, तो हंड्रेड परसेंट आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो हम देखते हैं परिभाषा किसके अनुसार से, तो ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार से। अब ये मत समझिएगा कि ये बुक कोई है, ठीक है, ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार एक विद्वान है जिन्होंने यहाँ पे ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार से अपना परिभाषा दिए हैं, ठीक है। इनका क्या कहना है कि रिपोर्ट को किसी विशेष मामले पर दिया गया विवरण या किसी नियुक्ति व्यक्ति द्वारा गहन जांच या विचार के बाद दिया गया विवरण के रूप में परिभाषित किया गया। मतलब देखिए, इनके अनुसार से ये कहना है कि कोई भी विशेष मामला पर दिया गया विवरण, अगर कोई विशेष मामला और उस पर जो भी विवरण दिया गया है वो हमारा क्या है, रिपोर्ट है। या तो फिर किसी नियुक्ति व्यक्ति द्वारा, मान लो कोई कोई कंपनी है और उसमें कोई व्यक्ति नियुक्त है, तो हम तो वहाँ के बारे में नहीं जानेंगे कि वो कंपनी में क्या हुआ नहीं हुआ, आखिर वहाँ का विवरण उस नियुक्त व्यक्ति से ही पूछेंगे ना। तो किसी नियुक्त व्यक्ति द्वारा गहन जांच या विचार के बाद, उस व्यक्ति के द्वारा गहन जांच या विचार के बाद जो हमें विवरण दिया जाता है ना, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिवेदन, या तो फिर हम लोग उसको बोलते हैं रिपोर्ट बोलते हैं। तो ये एक इसका परिभाषा था दोस्तों, एक यहाँ पे, ठीक है। अगर परिभाषा याद नहीं रहता तो आप छोड़ भी सकते हैं, लेकिन इसको लिखने से ना आपका मार्क्स थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है।
चलिए अब देखते हैं जो मेन पॉइंट था हमारे इस क्वेश्चन का, report lekhan की विशेषताएं, ठीक है। तो बस आपको ये पॉइंट याद रखना है, ठीक है। बाकी इधर का ये सब चीज़ें तो आप लोग खुद से भी लिख लोगे, ठीक है, बस आपको पॉइंट याद रखना है। तो पहला क्या होना चाहिए, report lekhan सटीक होना चाहिए, मतलब सही और एक सटीक जानकारी होना चाहिए। तो रिपोर्ट का उद्देश्य क्या है, स्पष्ट रूप से परिभाषित होना चाहिए, बिल्कुल साफ सुथरा, और इसे सर्वोत्तम उपयोग के लिए एक मूल्यवान दस्तावेज बनाती है। देखिए जब ये सटीक रहेगा ना, स्पष्ट रहेगा ना, तो इसको एक सर्वोत्तम उपयोग के लिए, यानी कि लोग इसको उपयोग करते हैं, जानते हैं, आखिर रिपोर्ट से ही तो जानते हैं ना कि कहाँ पे कितना घायल हुए, कितना मरे हैं, ठीक है। तो ये एक सर्वोत्तम उपयोग के लिए मूल्यवान दस्तावेज बनती है। जब सटीक और स्पष्ट रहता है तब, ठीक है, तब इसका जो महत्व है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। दूसरा पॉइंट याद रखना, तथ्यों की सटीकता। जो भी इसमें तथ्य हो कि कितना लोग घायल हुए हैं, कितना मरे हैं, वो तथ्य बिल्कुल सटीक होना चाहिए, ठीक है। तो इस चीज़ों को ध्यान रखना है यहाँ पे। तो रिपोर्ट में दी गई जानकारी सटीक तथ्यों पर आधारित होना चाहिए, बिल्कुल सटीक होना चाहिए। चूँकि निर्णय रिपोर्ट की गई जानकारी के आधार पर ही लिए जाते हैं, क्योंकि देखिए अगर कोई भी निर्णय लेना है कि हाँ वहाँ उस रास्ता पर इतना आदमी घायल हो गए हैं तब उस रास्ता को अच्छा से बनाना है, तो कोई भी निर्णय लिया जाता है तो रिपोर्ट की जानकारी के अनुसार से लिया जाता है। रिपोर्ट को पहले देखा जाता है कि उस रिपोर्ट में क्या क्या बातें हैं, उसी के अनुसार से कोई भी जानकारी लिया जाता है। तो अगर आप सटीक नहीं देंगे जानकारी तो लोगों के पास गलत जानकारी पहुँच जाएगा ना, तो फिर लोग गलत निर्णय भी ले लेंगे। इसलिए कोई भी गलत जानकारी या आंकड़े गलत निर्णय की ओर ले जाते हैं ना, तो कोई भी अगर गलत जानकारी देते हैं तो गलत आंकड़ा जो दिया जा रहा है ना वो गलत निर्णय की ओर ले जाता है, इसलिए गलत आंकड़ा कभी भी दिया नहीं जाना चाहिए। नेक्स्ट है प्रासंगिकता। प्रासंगिकता मतलब बिल्कुल उसी चीज़ों पर आधारित होना चाहिए, ये नहीं कि चीज़ कुछ और है और हम बता किसी और के बारे में रहे, ठीक है। तो रिपोर्ट में प्रस्तुत तथ्य प्रासंगिक होने चाहिए। अप्रासंगिक जो होता है ना वो तथ्य रिपोर्ट को भ्रमित कर देता है, मतलब जो अप्रासंगिक होता है, मतलब जो सही जानकारी नहीं होता है वो भ्रमित कर देता है लोगों को, है ना, और निर्णय लेने में बाधा भी उत्पन्न करता है। अब मान लो कि वो चीज़ें रिपोर्ट गलत है तो हम कोई भी चीज़ का निर्णय कैसे ले सकते हैं। मान लो कि अगर कोई भी चीज़ स्टूडेंट अगर किसी तरीक़ा से परेशान हो रहे हैं, ठीक है, तो पहले हमारे पास रिपोर्ट तो होना चाहिए कि हाँ स्टूडेंट परेशान हुए हैं, इतना लोग स्टूडेंट घायल हुए हैं, तभी तो हम सरकार के ऊपर कोई कार्रवाई करेंगे ना, नहीं तो फिर हमारे ऊपर ही बाधा डल जाएगा। तो एक सटीक होना चाहिए, प्रासंगिक होना चाहिए। एंड इसका एक नेक्स्ट पॉइंट है सरल भाषा। तो रिपोर्ट को सरल भाषा में लिखा जाना चाहिए, रिपोर्ट को बिल्कुल सरल भाषा में लिखा जाना चाहिए, आसान और स्पष्ट होना चाहिए ताकि समझ के लिए बिल्कुल क्या हो सके, लोग समझ सके। और हाँ, समझ के लिए शब्द जाल और तकनीकी शब्दों से बचना चाहिए। शब्द जाल मतलब कठिन शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तकनीकी शब्द का मतलब ही होता है वो हार्ड हार्ड शब्द का प्रयोग नहीं करना है, है ना। और एक अच्छे रिपोर्ट का संदेश स्व व्याख्यात्मक होनी चाहिए। संदेश स्व व्याख्यात्मक का मतलब होता है कि एक ऐसा रिपोर्ट होना चाहिए, उसकी भाषा ऐसा सरल होना चाहिए कि वो व्यक्ति पढ़े और उसको खुद समझ जाए, है ना।
फाइव है संक्षिप्त, मतलब जितना से जितना हो सके छोटा होना चाहिए, ये नहीं कि बड़ा बड़ा लिखा जाना चाहिए। इससे क्या होता है, पढ़ने वाले लोग इंटरेस्ट नहीं लेते हैं ना। तो रिपोर्ट संक्षिप्त होना चाहिए यानी छोटा होना चाहिए और बहुत लंबा नहीं होना चाहिए, है ना। लंबी रिपोर्ट पाठक यानी पढ़ने वाले की रुचि को प्रभावित करता है, यानी कि उसकी रुचि को कम कर देता है। बल्कि इसका मतलब यह होना चाहिए कि एक अच्छी रिपोर्ट वह है जो कम से कम शब्दों में अधिक जानकारी प्रदान कर दे, मतलब कम से कम लिखा जाए और अधिक से अधिक जानकारी भी मिल जाए, है ना। सभी मामलों में पूर्ण होती है और ऐसा ही जो रिपोर्ट होती है वो सभी मामलों में पूर्ण होती है और आगे बढ़ पाती है। नेक्स्ट व्याकरणीय रूप से सटीक, यानी कि देखिए अब हम हिंदी लिखते हैं तो उसमें व्याकरण भी होता है ना, तो व्याकरण रूप से सटीक होना चाहिए, ये नहीं कि व्याकरण का प्रयोग अलग अलग होना चाहिए। जैसे इंग्लिश में हम लोग को इंपॉर्टेंट कौन होता है, ग्रामर, वैसे ही हिंदी में व्याकरण इंपॉर्टेंट होता है ना। तो एक अच्छी रिपोर्ट व्याकरण संबंधित त्रुटियों से मुक्त होना चाहिए, मतलब कोई भी अगर रिपोर्ट है तो उसमें व्याकरण से संबंधित गलतियाँ नहीं होनी चाहिए। त्रुटियाँ मतलब गलती, वो त्रुटि से मुक्त होना चाहिए, मतलब उसमें होना ही नहीं चाहिए त्रुटियाँ। वाक्य की कोई भी गल, गलत रचना पाठक के मन में उसका अर्थ अलग बना देता है। अगर व्याकरण गलत रहेगा ना तो पढ़ने वाला व्यक्ति भी क्या हो जाएगा, वो गलत तरीका से पढ़ेगा। सातवां स्पष्टता, बिल्कुल रिपोर्ट स्पष्ट होना चाहिए ना। एक अच्छी रिपोर्ट बिल्कुल स्पष्ट होती है। रिपोर्टर, रिपोर्टर मतलब जो रिपोर्ट करने वाला व्यक्ति है, जो लिख रहा है रिपोर्ट, अपना उद्देश्य स्पष्ट करना चाहिए। उसको अपना भी उद्देश्य स्पष्ट करना चाहिए कि अगर ऐसा लोग मर गए हैं या तो इतना एक्सीडेंट हो गए हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए, सरकार को ठोस कदम उठाना चाहिए। वो भी अपना उद्देश्य कुछ ना कुछ दे, है ना। सिर्फ वहाँ पे जो है वही लिखे ऐसा नहीं होना चाहिए। अपने स्रोतों को परिभाषित भी करना चाहिए। वो उनका जो भी स्रोत है, स्रोत का मतलब है वो एक्सीडेंट के बारे में लिख रहा है कि किसी हॉस्पिटल के बारे में लिख रहा है कि कोई कंपनी के बारे में लिख रहा है, उनका जो भी स्रोत हो उसे परिभाषित करना चाहिए, उसके बारे में बताना चाहिए लोगों को, अपने निष्कर्षों को भी बताना चाहिए। निष्कर्ष का मतलब होता है कि जब पूरी बात हो गया तो लास्ट में इसका निष्कर्ष क्या निकला, फाइनल बात, वो भी बताना चाहिए। तथ्यों की स्पष्टता रिपोर्ट की गुणवत्ता को बढ़ाती है। अगर तथ्य स्पष्ट रहेंगे ना तो रिपोर्ट की गुणवत्ता बढ़ जाती है। नेक्स्ट है आकर्षक। रिपोर्ट बिल्कुल आकर्षक होना चाहिए कि लोग सुनने वाले, पढ़ने वाले देखिए और समझ आ जाए उनको तुरंत, है ना। एक अच्छी रिपोर्ट के लिए आकर्षक प्रस्तुति आवश्यकता है, यानी कि अगर एक अच्छी रिपोर्ट है तो उसमें आकर्षक होना चाहिए, आकर्षकता होना चाहिए, है ना। उसमें संरचना जो उसका बनावट है, सामग्री जो उसमें चीज़ों बनाने में लगा है, जैसे न्यूज़पेपर छपता है तो पेपर तो उसमें बनने में लगता है ना, कलर भी लगता है उसमें, भाषा, टाइपिंग और प्रस्तुत शैली अच्छे तरीक़ा से डिज़ाइन की जाना चाहिए। मतलब अगर रिपोर्ट रिपोर्ट को तैयार किया जा रहा है ना तो अच्छी तरीक़ा से बनाया जाना चाहिए, उसका भाषा अच्छा होना चाहिए, उसका टाइपिंग का तरीका अच्छा होना चाहिए, उसमें भाषा की शैली बहुत ही अच्छा डिज़ाइन तरीका से होना चाहिए, ताकि पाठक के मन में अच्छी छाप बने, ठीक है, ताकि जो पढ़ने वाला व्यक्ति है ना, समझने वाला व्यक्ति है ना, उसके मन में अच्छा छाप बने और वो उस चीज़ को समझ सके, पढ़ सके।
क्रमानुसार, यानी रिपोर्ट में बातें एक क्रम अनुसार में लिखी होनी चाहिए, ठीक है, यानी एक क्रम के अनुसार होना चाहिए ताकि पढ़ने वाला उस घटना को एक क्रम के अनुसार समझ सके। ये नहीं कि पहले इतना लोग मर गए फिर गाड़ी उधर से आई, नहीं, पहले गाड़ी उधर से आई, एक्सीडेंट हुआ तब ऐसे लोग घायल हुए, एक क्रम के अनुसार से होना चाहिए। एंड नेक्स्ट औपचारिक भाषा। औपचारिक भाषा का मतलब होता है जैसे हम लोग अनजान व्यक्ति से एक स्पष्ट एक बढ़िया सा लैंग्वेज में बात करते हैं ना, अपने घर वाले व्यक्ति में हम लोग क्या करते हैं, जैसे तैसे बात करते हैं, तो ऐसा नहीं, एक औपचारिक भाषा होना चाहिए। औपचारिक भाषा का मतलब होता है एक अच्छा सा भाषा जिसको हम लोग एक ऑफिशियल के रूप में यूज करते हैं। तो report lekhan मुख्य रूप से औपचारिक लहजे और उद्देश्यों का पालन करता है, मतलब उसमें ऐसा भाषा होना चाहिए ताकि पढ़ने वालों को ऐसा नहीं लगे कि ये कैसे कैसे बताया जा रहा है इसमें, है ना, बिल्कुल ऐसा भाषा जो एक ऑफिशियल लैंग्वेज होता है। नेक्स्ट देखते हैं report lekhan का महत्व। तो इसका महत्व में हम सिर्फ इसका हेडिंग बताएं, ठीक है, आप चाहो तो इसका एक्सप्लेन भी कर सकते हो इधर, ठीक है, और नहीं चाहो तो छोड़ भी सकते हो। हालांकि क्वेश्चन में इसका बोला है सिर्फ विशेषता लिखने के लिए, लेकिन आप उद्देश्य भी लिख, इसका महत्व भी लिख सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जब आप विशेषता लिख के हो जाएंगे तो आप क्या करेंगे, इसका महत्व भी लिख सकते हैं। तो देखिए इसका महत्व क्या है, निर्णय में सहायता। अगर कोई भी चीज़ रिपोर्ट अगर तैयार हुआ है तो उस रिपोर्ट को देख करके हम किसी भी चीज़ में निर्णय ले सकते हैं, सरकार भी निर्णय ले सकती है ना। नेक्स्ट है क्या, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को सूचनाओं का हस्तांतरण रिपोर्ट देने का उद्देश्य है। देखिए इनका दूसरा महत्व क्या है कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में क्या होता है, सूचनाएं पहुंचती है। तीसरा है समस्याओं का समाधान में सहायक। और रिपोर्ट से क्या होता है, समस्या में समाधान भी होता है। मान लो कि इतने लोग घायल हो गए, अब घायल हो गए हैं तो वहाँ पे एक समस्या बन रहा है, तो उस समस्या को कैसे समाधान किया जाए इसका भी सहायता निकाला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है संख्या के संबंध में पूर्ण जानकारी। संख्या के संबंध में भी पूर्ण जन, पूर्ण इस जानकारी मिलता है, कितने लोग घायल हुए, दस लोग, तो ये संख्या के बारे में हमको जानकारी मिला कि नहीं मिला। नेक्स्ट है कंपनी की प्रगति की जानकारी। मान लो कि ये रिपोर्ट कंपनी के बारे में है, तो इससे हमें ये पता चलता है कि वो कंपनी आगे प्रगति कर रही है कि नहीं कर रही है, तो उसके बारे में जानकारी मिल जाती है हम लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट है समस्याओं के क्षेत्र की पहचान। और यहाँ से ये भी पता चलता है कि आखिर किस क्षेत्र में समस्या है। रिपोर्ट जब आती है ना, सरकार के पास भी तो रिपोर्ट आती है, क्या सरकार सभी के पास घुमल चलती है? नहीं, सरकार के पास भी रिपोर्ट आती है जिससे ये पता लगाया जाता है कि कौन कौन सा क्षेत्र में कैसा समस्याएं हैं। एंड नेक्स्ट, जनता से अच्छे संबंध बनाने में भी मदद। सरकार क्या करती है, हम सभी लोगों से मिलने आती है? नहीं, वो रिपोर्ट के माध्यम से कि लोग नाराज़ हैं तो उसके लिए खुशी क्या किया जाए। हाँ, एक मैया योजना दे दी है तो लोग अब खुश हैं, तो एक यहाँ से संबंध बनता है जनता से, है ना, एक अच्छा संबंध बन पाता है रिपोर्ट के माध्यम से। तो ये था दोस्तों हमारा रिपोर्ट दे दे या प्रतिवेदन दे दे, इसकी एक विशेषता को हम लोग देखें। अगर क्वेश्चन में महत्व भी दे दे तब भी यही लिख सकते हैं, अगर उद्देश्य भी दे दे तो ये सब उद्देश्य ही तो है, ये सब जो हमारा ये महत्व के साथ हम लोग उद्देश्य में भी इसको लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय।